Hi everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम Preet tiwari है। मेरे चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी तीन बहुत ही ब्यूटीफुल से और Easy hairstyle जो कि जीन्स टॉप पे काफ़ी अच्छे लगेंगे और आप कहीं जल्दी जल्दी में जाना चाहते हो तो ये सारे hairstyle आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। तो ये सारे hairstyle हैं जिनके बहुत पतले और हल्के बाल हैं वो भी ट्राई कर सकते हैं। मेरे बाल तो उतने ज़्यादा पतले नहीं हैं लेकिन फिर भी फ्रंट से पतले हैं, फ्रंट से इस टाइप के हेयर हैं। जैसे आप अगर फ्लैट ऊंची पोनी बनाते हो तो आपका जो स्कैल्प दिखता है वो भी हाइड हो जाएगा एंड आपका hairstyle भी काफ़ी अच्छा लगेगा। And quick easy beautiful 3 hair style है जो कि पतले हल्के बालों में भी आप लोग बना सकते हो और जीन्स टॉप के लिए भी बेस्ट रहेगा। तो चलिए hairstyle start करते हैं। इंस्टा आईडी preettiwari 24 है, वहाँ पे मेरी रील्स वीडियो आप लोग को देखने को मिलेगी, तो जाके प्लीज़ फॉलो कर लीजिएगा। सेकंड चैनल है preet tiwari 2, जिसपे कि मैं अमेजिंग वीडियोज अपलोड करते रहती हूँ सिलाई से रिलेटेड, तो प्लीज़ वहाँ पे भी जाके चेकआउट कर लीजिएगा। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए जल्दी जल्दी hairstyle को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं फ्रंट का इतना सेक्शन लेके आगे की तरफ ही छोड़ दे रही हूँ। ये हमको बाद में इसको यूज़ करना है, इस बालों को पीछे की तरफ लेके जाना है। तो इसको मैं यहाँ पे क्लिप की मदद से इस तरीके से छोड़ दे रही हूँ ताकि मुझे पोनी बनाने में दिक्कत ना हो। उसके बाद से आप ये पोनी जितनी हाई हो सके उतनी हाई आप बना लीजिएगा। अच्छे से कॉम करना है और पूरा ऊपर की तरफ से ऊपर की तरफ क्राउन एरिया पे अपनी पोनी को बनाना है, ऊंचा पोनी टेल बनाना है। जीन्स टॉप पे और कॉलेज गर्ल्स के लिए, ऑफिस गोइंग गर्ल्स के लिए तो ये hairstyle काफ़ी अच्छा रहेगा, कंफर्टेबल रहेगा, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जितना ऊंचा आप लोगों से हो पाए उतना आप बना लीजिएगा। उसके बाद एक रबर बैंड आपको यहाँ पे यूज करना है और पूरा टाइटली रबर बैंड को लगाना है ताकि आपकी जो पोनी है वो नीचे की तरफ सरक ना जाए। और पहले भी वीडियो अपलोड की हुई है जिसमें आपको बहुत ही अच्छे से पता चल जाएगा कि हाई पोनी टेल कैसे बनाते हैं। उसके बाद अपने बालों का थोड़ा सा सेक्शन ले लेना है, पतला सा सेक्शन, और रबर बैंड को अच्छे से हाइड करते हुए पोनी को अच्छे से टाइट कर लेना है ताकि पोनी अपनी जगह पे टिकी रहे एंड सरके नहीं इधर उधर। इस तरीके से रबर बैंड को लपेट के बैक साइड में एक टिक टैक क्लिप या फिर बॉबी क्लिप से आप इसको सिक्योर कर लीजिए इस तरीके से टाइटली, तो आपकी पोनी अच्छे से बन के रेडी हो जाएगी। ओके, मेरे शॉर्ट हेयर है, थोड़े से लंबे होंगे आपके तो और भी प्यारे लगेंगे। अब आपको ये वाला पिन ओपन कर लेना है। Then इस पर थोड़ा सा सेटिंग स्प्रे अप्लाई करना है। सेटिंग स्प्रे नहीं है तो आप जेल भी यूज़ कर सकते हो। और इसको अच्छे से फ्लैट कॉम करके लेके जाना है। स्प्रे यूज करने से ये अच्छे से फ्लैट हो जाएगा और आपका जो साइड से स्कैल्प दिखता होगा वो भी नहीं दिखेगा।
अच्छे से इसको इस तरीके से करके और बैक साइड में ले जाके रबड़ बैंड लगा देना है। सॉरी, रबड़ बैंड नहीं, क्लिप लगा देना है। अगर ये पोनी का जो हेयर है वो काफ़ी बड़ा है तो आप अपनी पोनी के साथ इसको लपेट सकते हो, या फिर पोनी तक जाते ही ख़त्म हो जा रहा है मेरी तरह, तो जो आपने टिक टिक क्लिप लगाया था उसके साथ इसको भी सिक्योर कर दो। ओके, मेरे बैक से थोड़े से हेयर रफ हैं एंड ड्राई हैं, आपके अगर इक्वल होंगे तो काफ़ी अच्छे लगेंगे। वैसे अगर इक्वल नहीं भी हैं तो आप स्प्रे और सेटिंग स्प्रे एंड सीरम या फिर जेल अप्लाई करके बालों को थोड़ा सा अच्छा लुक दे सकते हो। और ये हमारा जो फर्स्ट hairstyle है जीन्स टॉप के लिए, हाई पोनी टेल, लंबे बालों पे भी काफ़ी अच्छा लगेगा, पतले हल्के लंबे बाल हैं तो भी अच्छा लगेगा। तो आप इस तरीके से बना सकते हो। और हाँ, अगर आपके पतले हल्के बाल हैं तो आप इसको बालों को कट करा के ज़रूर रखिएगा। मुझे भी कट कराने हैं, नीचे से मेरे काफ़ी हेयर ड्राई हो चुके हैं जो कि अच्छा नहीं लगता है कोई भी hairstyle बनाने में। तो इसको मैं कट कराऊंगी तो वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। ये हमारा फर्स्ट hairstyle हो गया। तो कैसा लग रहा है आप लोग को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप कॉलेज गर्ल हैं या फिर ऑफिस वगैरह जाते रहती हैं तो। और इस साइड के हेयर को भी सेटिंग स्प्रे की मदद से अच्छे से सेट कर लीजिएगा, नहीं तो आपकी स्कैल्प जो है वो दिखेगी, जिससे कि आपका hairstyle अच्छा नहीं लगेगा। तो अच्छे से मैनेज हो गया है। हाँ, एक और टिप्स दे देती हूँ, अगर आपके बाल मेरी तरह अगर आपने कट वगैरह नहीं कराया है और बेकार लग रहा है तो आप सिंपली इसी hairstyle के साथ एक बन बना सकते हो। तो जिसके बाल नीचे से अच्छे हैं, कट कराए हुए हैं, वो उसी तरीके से खुले छोड़ दीजिएगा। और मेरी तरह नीचे से डैमेज हैं तो आप इस तरीके से यूपिन की मदद से एक हाई बन बना लीजिएगा। ये भी काफ़ी अच्छा लगता है ऑफिस गोइंग गर्ल्स के लिए, जीन्स टॉप पे काफ़ी अच्छा लगेगा और अच्छे से सेट हो जाता है। तो ये हमारा सेकेंड hairstyle हो गया। ओके, वाव। तो ये हमारा सेकेंड hairstyle हो गया उसी hairstyle के साथ, जो कि काफ़ी इजी, क्विक एंड ब्यूटीफुल लगता है। जो बैक से हमारे बेबी हेयर्स निकलते हैं वो भी काफ़ी गंदे लगते हैं, उसके लिए आप सेटिंग स्प्रे से इस तरीके से उसको भी सेट कर सकते हो। तो फर्स्ट hairstyle कैसा लगा? अमेजिंग रहेगा जिनके भी हेयर नीचे से कट है एंड हेल्दी है उनके लिए, एंड जिसके डैमेज हेयर है वो इस तरीके से बन बना लीजिएगा। ये भी काफ़ी क्यूट एंड ईजी है, काफ़ी प्यारा लगेगा। तो चलते हैं थर्ड hairstyle की तरफ। और मेरे कई व्यूअर्स को लगता है कि मैम सेटिंग स्प्रे से हेयर डैमेज होते हैं या फिर कुछ ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई डैमेज नहीं होता है, बहुत अच्छा रहता है हेयर आपका सेट रहता है और ओपन करने के बाद भी सेट दिखता है। तो आप सेटिंग स्प्रे बिना झिझक के यूज़ कर सकते हो, आपके हेयर पे कोई दिक्कत नहीं आएगी।
अगर आपको कभी कभी यूज करना है तो। आप अगर हमेशा भी यूज करते हो तो आप इसको जैसे हेयर वॉश करोगे तो आपके हेयर नॉर्मल हो जाएंगे जैसे आपके रहते हैं। तो चलते हैं थर्ड hairstyle की तरफ। थर्ड hairstyle में आपको फ्रंट से थोड़ा सा सेक्शन लेना है बालों का, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ट्विस्ट करेंगे, थोड़ा थोड़ा सेक्शन लेके ट्विस्ट करते जाएंगे। जिसके पतले बाल हैं उनके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है और बहुत अच्छा लगेगा ये वाला hairstyle. ट्विस्ट करके हल्का सा पुल आउट करना है जिससे कि आपके हेयर में थोड़ा वॉल्यूम दिखे और साइड से बालों को हटा के इस तरीके से पुल करके और यहाँ पे आपको टिक टैक क्लिप से इस hairstyle sorry twisting को सेट कर देना है। Then इसके ऊपर से आपको हेयर्स को डाल देना है जिससे कि आपका जो क्लिप है वो हाइड हो जाए। और ये क्विक इजी एंड पार्टी वगैरह में आप ये hairstyle कर सकते हो और बहुत आसानी से ईजिली बना लोगे। सेकंड साइड में आप चाहो तो इसी तरीके से छोड़ सकते हो, चाहो तो थोड़ा सा हेयर लेके इसको भी ट्विस्ट करना है, पुल आउट करके और यहाँ पे बैक में ले जाके क्लिप से सेट करना है। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि आपका क्लिप जो है वो अच्छे से हाइड हो जाए और दिखे नहीं। तो ये भी जीन्स टॉप पे काफ़ी अच्छा लगेगा, गर्ल्स के लिए, टीनेजर्स के लिए hairstyle काफ़ी अच्छा है, क्विक है, इजी है। तो आप ये ट्राई कर सकते हो अगर आपके पतले हल्के बाल हैं तो। और यहाँ से आप ध्यान दीजिएगा कि आपके जो बेबी हेयर्स है वो बिल्कुल भी ना दिखे। आप सेटिंग स्प्रे का यूज कीजिए, जेल का यूज कीजिए जिससे कि आपका स्कैल्प दिखे नहीं और आपका hairstyle अच्छा लगे। तो ये हमारा सेकेंड hairstyle हो गया, सॉरी थर्ड hairstyle हो गया। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। I hope कि आपको मेरे चैनल में जिनके भी पतले हेयर से, हल्के हेयर से या फिर जो भी Hairstyles के शौकीन हैं उनको हेल्प मिलती होगी। और हर टाइप के हेयर के लिए मैं Hairstyles बताते रहती हूँ इस चैनल पे और फेस फ्रेमिंग के अकॉर्डिंग भी बताते रहती हूँ। तो वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए मेरे वीडियो और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ आप लोगों के लिए लेकर आ पाऊँ। और जीन्स टॉप पे ये तीनों hairstyle काफ़ी ब्यूटीफुल फुल लगेंगे, पतले हल्के बालों में स्कैल्प दिखती हो तो आप इस तरीके से जीन्स टॉप पहन रहे हो, वेस्टर्न वेयर, वेस्टर्न ड्रेसेज पहन रहे हो तो ये hairstyle ट्राई कर सकते हो। Thanks for watching, love you all, take care, bye bye.